एसेच केलकर हाँ अलेक्ष जी एसेच केलकर एंड कंपनी वोल्यूम कम है तो मैं समझ सकता हूँ कि थोड़ा आपको दिखा है तो वालियूम कम है इस चार्ट ने 5 डिसेंबर को अपना पिछला रेंज बहुत अच्छी तरह के से तोड़ा है एक 140 के उपर ब्रिक आउट जैस से दिया है stock ने stock अभी थोड़ा सा consolidation phase में ऐसा हम खह सकते हैं इसके अंदर main दिक्कत volumes की है इसकी वज़े से हम ज्यादा long term analysis तो इसका नहीं बता सकते हैं लेकिन अगर पहले से कोई इसके अंदर hold कर रहा है तो आलेक्ष जी इसको हम लगभग एक 154 के targets तक hold कर सकते हैं with the stop loss of closing basis of 140 140 के नीचे अगर ये closing daily basis पे होता हुआ दिखाए देता है तो पहले से जिसने hold किया है वो exit हो सकता है और अगर इसको 155 के level की तरफ जाते हुए देखते हैं तो वहाँ पे profit booking करना अच्छा होगा नई entry recommended नहीं है series के अंदर जी तो यह है राय ऐसेच केलकर एंड कंपनी स्टॉक पे बता दी है बहुत अच्छा से तुल जी ने